तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ सब कुछ ठीक और बेहतरीन होगा। मैं हूं Amar और आप देख रहे हैं रिव्यू विद Amar. देखिए, आज का ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, और अगर आपने इस वीडियो को देख लेना तो डेफिनेटली आपके लिए एक सरप्राइज छुपा हुआ है जो कि आपको इन द एंड में मिल जाएगा। तो प्लीज़ आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, और हाँ, रोज़ ऐसे नए नए कंटेंट पाने के लिए सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा चैनल को। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आप इस वीडियो का मज़ा लीजिए।
तो दोस्तों मूवी शुरू होती है उसी सीन से जहाँ से ये ख़त्म हुई थी पार्ट टू में, यानी दोस्तों तब जब यहाँ पे Spider-Man की आइडेंटिटी रिवील हो जाती है। यहाँ पे पीटर पार्कर ये सब देख के काफ़ी हैरान था और वही दूसरी तरफ क्राउड एमजे को पहचान लेती है तो Spider-Man की गर्लफ्रेंड है। उसके बाद किसी तरह पीटर पार्कर एमजे को बचाते हुए उस गुस्सैल क्राउड से बाहर निकलता है और एक ब्रिज पे आ जाता है। उन सब के बाद दोस्तों यहाँ पे नेट को भी कॉल आता है और यहाँ पे हम लोग के पीटर पार्कर को कुछ समझ में नहीं आता है। वो सीधे जाता है आंट मे के घर पे, जहाँ पे उसे इस बात का पता चलता है कि आंट मे और हैप्पी होगन का तो ब्रेकअप हो गया है। उन सब के बाद दोस्तों वहाँ पे एफबीआई आ जाती है और सबको ले जाती है और सबसे पूछताछ करती है। यहाँ पे आंट मे बोलती है जब तक लॉयर नहीं आ गए तब तक तुम कुछ मत कहना। और यहाँ पे लॉयर को हम लोग देखते हैं वो और कोई नहीं दोस्तों बल्कि मैट मोडॉक यानी कि डेयर डेविल होता है। हालांकि यहाँ पे उसका ज़्यादा सीन नहीं दिखाया गया, लेकिन हाँ अपने वो डेयर डेविल की पावर से एक पत्थर को पीटर पार्कर के ऊपर आने से रोक लेता है। अब दोस्तों यहाँ पे बस उसका यही तक सीन था, लेकिन वही दोस्तों हम लोग दूसरी तरफ देखते हैं पीटर पार्कर को अपने हाई स्कूल जाते हुए, जहाँ पे बाद में पीटर पार्कर ये डिसाइड करता है कि वो आगे जाके एमआईटी में एडमिशन लेगा, वो भी एमजे और नेट के साथ। इन सब के बाद वो अलग अलग यूनिवर्सिटी में अपनी एप्लीकेशन भेजता है, लेकिन आंसर में लिखा रहता है कि अभी उन लोग का एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं होगा। और एक फाइनल लेटर आता है एमआईटी की तरफ से, उसमें भी किसी को नहीं लिया जाता है, यहाँ तक कि एमजे और नेट को भी नहीं। ये सब सुन के पीटर पार्कर काफ़ी दुखी हो जाता है कि यार उसकी गलती तो चलो ठीक है, लेकिन एमजे और नेट के साथ ऐसा क्यों हो रहा है। तभी उसे डॉक्टर स्ट्रेंज याद आते हैं और वो उनसे बात करने की कोशिश करता है। और दोस्तों हम लोग को यहाँ पे ये भी पता चलता है नया जो सॉर्सरर सुप्रीम है वो है वोंग, क्योंकि दोस्तों डॉक्टर स्ट्रेंज पाँच साल तक गायब हो गए थे। सबके अलावा दोस्तों यहाँ पे वोंग जाते हुए डॉक्टर स्ट्रेंज को वार्निंग देता है कि तुम उस मंत्र का यूज़ मत करना, लेकिन फिर भी डॉक्टर स्ट्रेंज को लगता है कि पीटर पार्कर की हेल्प करनी चाहिए, वो काफ़ी परेशान है और इसलिए वो मंत्र का यूज़ करने लगता है। और हम लोग ये देखते हैं कि जैसे वो बोलता है कि सब लोग भूल जाएंगे कि पीटर पार्कर ही Spider-Man है, पीटर पार्कर कहता है नहीं एमजे याद रखे, तो हम लोग को एक लेयर दिखाई देती है, उसके बाद नेट की भी लेयर दिखाई देती है, उसके बाद बोलता है आंट मे को भी, उसके बाद इतनी लेयर बन जाती है कि यहाँ पे डॉक्टर स्ट्रेंज का जो स्पेल है वो खराब हो जाता है और डॉक्टर स्ट्रेंज किसी तरह अपने खराब स्पेल को एक बॉल के अंदर कैद करने की कोशिश करते हैं और पीटर पार्कर को वार्निंग देते हैं कि तुमने जो किया है वो काफ़ी खतरनाक हो सकता था। उन सब के बाद डॉक्टर स्ट्रेंज की बात सुन के पीटर पार्कर वहाँ से चला जाता है और वहाँ पे वो फ्लैश थॉम्पसन को फ़ोन करता है। इन सब के बाद फ्लैश उन्हें बताता है कि जो एमआईटी की एडमिनिस्ट्रेटर है, वो एयरपोर्ट के लिए निकल चुकी है, अगर वो उसे मना सके तो हाँ एमजे और नेट को एडमिशन मिल सकता है। तो वहाँ पे बीच रास्ते में उनको मनाने पहुँच जाता था, लेकिन तभी हम लोग देखते हैं डॉक्टर ऑक्टो ऑक्टेवियस की एंट्री हो जाती है। वो पीटर पार्कर को यहाँ पे टॉबी मैगवायर का Spider-Man समझ रहे थे और कह रहे थे मेरी मशीन कहाँ है जिसमें सूरज की पावर थी। उन सब के बाद दोस्तों डॉक्टर ऑटो ऑक्टेवियस उस पर अटैक करने लगते हैं। बीच ही बैटल में उसका नैनो पार्टिकल ऑब्जॉर्व कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे असली स्टार्क टेक की पावर पता चलती है। जैसे नैनो पार्टिकल उनके टेंटिकल्स में अटैच हो जाते हैं, उसका कंट्रोल पीटर के हाथों आ जाता है और पीटर पार्कर उनके टेंटिकल्स को कंट्रोल कर लेता है। ये सीन दोस्तों सही में काफ़ी कमाल का था। इन सब के बाद दोस्तों यहाँ पे अचानक से एंट्री होती है ग्रीन गॉब्लिन की, लेकिन दोस्तों इससे पहले कुछ होता, पीटर पार्कर एक अंडरग्राउंड बेसमेंट में टेलीपोर्ट हो जाता है और वहाँ पे डॉक्टर स्ट्रेंज बताते हैं कि जो लोग जानते थे कि पीटर पार्कर ही Spider-Man है, चाहे वो जिस यूनिवर्स से हो, वो सब यहाँ पे आ गए हैं। और यहाँ पे दोस्तों अब डॉक्टर स्ट्रेंज उसे काम देते हैं कि उन्हें जितने भी सुपर विलेंस हैं जो मल्टीवर्स आए हैं उनको पकड़ना है और एक जगह कैद करना है। और इसके लिए डॉक्टर स्ट्रेंज पीटर पार्कर को एक अजीब सी चीज़ भी देते हैं जिससे वो एक बार किसी पे वार करेगा तो वो सीधे टेलीपोर्ट हो जाएगा डॉक्टर स्ट्रेंज के मैजिकल प्रिजन में। लेकिन दोस्तों हम लोग प्रिजन में एक और लोग को देखते हैं जो कि और कोई नहीं बल्कि लिजर्ड रहता है। अब दोस्तों इन सब के अलावा पीटर बोलता है ये काम मैं अकेले नहीं कर पाऊंगा, मुझे अपने दोस्तों की हेल्प चाहिए। और हम लोग देखते हैं एमजे और नेट को भी। अब यहाँ पे पीटर पार्कर अपना जो ड्रेस है यहाँ पे कोई कलर गिरा दिया था उसे उल्टा करके पहन के चला जाता है और यहाँ पे अपने सीने पे मोबाइल भी लगा लेता है ताकि नेड और एमजे देख सके और उसे गाइड भी कर सके। और दोस्तों तभी एंट्री होती है यहाँ पे इलेक्ट्रो की। और अगर दोस्तों यहाँ पे इलेक्ट्रो का आप लोग पहले लुक देखेंगे तो एकदम एग्जैक्टली पुराने वर्जन का इलेक्ट्रो लग रहा है, लेकिन ये दूसरे यूनिवर्स में आ गया है और नई बिजली ऑब्जॉर्व किया है, इसलिए उसका लुक एकदम चेंज हो गया है। भाई ये बिजली है कि जेंट्स ब्यूटी पार्लर। उन सब के बाद जैसे इलेक्ट्रो पीटर पार्कर पर अटैक करता है तभी यहाँ पे सैंडमैन उसे बचा लेता है क्योंकि उसे लगता है टॉबी मैगवायर का Spider-Man है। इन सब के बाद वो किसी तरह इलेक्ट्रो को तो कैद कर देता है, लेकिन हम लोग यहाँ पे सैंडमैन को भी देखते हैं वो काफ़ी अजीब सा बिहेव कर रहा था, इसलिए पीटर पार्कर उसे भी डॉक्टर स्ट्रेंज की जो सेल होती है उसमें बंद कर देता है। इन सब के बाद दोस्तों यहाँ पे पीटर पार्कर को एक लोग का और पता लगाना था, वो और कोई नहीं बल्कि नॉर्मन ऑसबॉर्न है। और वही दूसरी तरफ हम लोग देखते तो उसे जो अपनी पर्सनालिटी ग्रीन गॉब्लिन के साथ बैटल कर रहा था और इसी बैटल में अपना मास्क खुद से ब्रेक कर देता है। और यहाँ पे पीटर पार्कर को पता चलता है कि यहाँ पे जो ग्रीन गॉब्लिन है वो आंट मे के साथ है और ये देख के पीटर पार्कर काफ़ी जल्दी में भागता है और यहाँ पे देखता है कि उस समय नॉर्मल हालत में है, बिल्कुल सही है। और यहाँ पे आंट मे उसे समझाती है कि इसे हेल्प की ज़रूरत है, हम लोग इसे सबको ठीक कर सकते हैं। यानी दोस्तों एक तरफ पीटर पार्कर डॉक्टर स्ट्रेंज की बात सुन के उनको वापस उनके यूनिवर्स में भेजना चाहता था, वही दूसरी तरफ आंट मे पीटर को समझाती थी नहीं हम लोग इनकी लाइफ को और बेटर कर सकते हैं। अब दोस्तों ये सब हो जाता है और यहाँ पे किसी तरह वो नॉर्मन ऑसबॉर्न को उसी प्रिजन के पास ले आता है। अब ये सब देख के डॉक्टर ऑक्टो ऑक्टेवियस उसे पहचान जाता है, लेकिन यहाँ पे तभी डॉक्टर स्ट्रेंज आ जाते हैं और ग्रीन गॉब्लिन को कैद कर देते हैं।
और यहाँ पे उनके पास एक अजीब सा क्यूब रहता है जो जितने भी जो स्पेल में गड़बड़ी थी उन सबको ठीक करने के लिए और विलन्स को वापस उनके यूनिवर्स में भेजने के लिए। लेकिन यहाँ पे पीटर पार्कर को लगता है कि अगर वो वापस चले जाएंगे तो उनकी डेथ हो जाएगी, लेकिन डॉक्टर स्ट्रेंज कहते हैं यही उनकी डेस्टिनी है। लेकिन पीटर पार्कर इन सबको रोकने की कोशिश करता है और वो जो क्यूब है उसे लेके भाग जाता है। लेकिन किसी तरह दोस्तों डॉक्टर स्ट्रेंज पीटर पार्कर को मिरर डायमेंशन में कैद कर देते हैं और हम लोग को उन लोग के बीच में एक ज़बरदस्त बैटल दिखाई देती है। और इसी बैटल में हल्का सा मिरर डायमेंशन ब्रेक भी हो जाता है, जहाँ पे पीटर पार्कर ज्योमेट्री का इस्तेमाल करके डॉक्टर स्ट्रेंज को डिफीट करके वहां से बाहर आ जाता है। इन सब के बाद दोस्तों उस सब विलन्स को निकाल लेता है और यहाँ पे हैप्पी होगन के घर ले आता है और वो टोनी स्टार्क की टेक्नोलॉजी से सबसे पहले रिपेयर करता है डॉक्टर ऑक्टो ऑक्टेवियस को, क्योंकि दोस्तों टेंटिकल्स उनके कंट्रोल में नहीं थे, वो अपने टेंटिकल्स के कंट्रोल में थे, इसलिए वो हमेशा गुस्से में रहते थे। और यहाँ पे जैसे वो ठीक होते हैं वो पीटर पार्कर को thank you कहते हैं और एक ऑनर के रूप में उसके सूट को अपग्रेड कर देते हैं। और दोस्तों यही काम पीटर पार्कर इलेक्ट्रो के साथ भी करने जा रहा था। उन सब के बाद दोस्तों हम लोग ये भी देखते हैं कि नॉर्मन ऑसबॉर्न के लिए एक नया सीरम बनाया जा रहा था, लेकिन दोस्तों उसी मोमेंट पे एग्जैक्टली गड़बड़ हो जाती है, क्योंकि दोस्तों ग्रीन गॉब्लिन का जो ऑरा है वो बाहर आ जाता है। और यहाँ पे दोस्तों बाकी जितने भी विलन्स थे वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं सिवाय डॉक्टर ऑक्टो ऑक्टेवियस के। वो यहाँ पे ग्रीन गॉब्लिन को समझाने की कोशिश करते कि ऐसा मत करो, लेकिन उसके तो कुछ समझ में नहीं आ रहा था। और यहाँ पे हम लोग को एक ज़बरदस्त बैटल दिखाई देती है। वही जो लिजर्ड था कि एक तरीके के वैन के अंदर था वो भी बाहर आ जाता है, सैंडमैन निकल जाता है, इलेक्ट्रो निकल जाता है, वो भी टोनी स्टार्क का आर्क रिएक्टर लेते हुए, और यहाँ पे इलेक्ट्रो डॉक्टर ऑक्टो ऑक्टेवियस के ऊपर अटैक भी कर देता है। और यहाँ पे हम लोग को एक ज़बरदस्त बैटल दिखाई देती है ग्रीन गॉब्लिन और पीटर पार्कर के बीच में। और ये देख के काफ़ी हैरानी होती है दोस्तों कि जब ग्रीन गॉब्लिन अपने ऑरा में आता है तो उसकी पावर कितनी बढ़ जाती है। वो पीटर पार्कर को गजब सबक सिखा रहा था। और इसी बीच दोस्तों आर्ट में वो सब सीरम लेके भाग रही होती हैं ताकि यहाँ पे वो ग्रीन गॉब्लिन को ठीक कर सके। और यहाँ पे हम लोग एक सीन देखते हैं कि ग्रीन गॉब्लिन बस पीटर पार्कर को खत्म करने वाला था, लेकिन आर्ट में एक सीरम उस पर यूज करती है, लेकिन फिर भी ग्रीन गॉब्लिन को कुछ नहीं होता है। और ग्रीन गॉब्लिन अपना ग्लाइडर बुला लेता है और इसी बीच आर्ट में को लग भी जाती है। अब ऐसे विलेंस तो चले जाते हैं, लेकिन पीटर पार्कर को ये रियलाइज होता है कि आर्ट में को काफ़ी गहरी लग गई है और यहाँ पे दोस्तों आंट मे की डेथ भी हो जाती है। लेकिन जाते हुए वो एक गोल्डन लाइन बोलती है जो कि है with great powers come great responsibility. और वही दोस्तों हम लोग देखते हैं एमजे को नेड के घर पे, जो पीटर पार्कर की बात सोच रहे थे कि वो कहाँ है। और यहाँ पे दोस्तों एमजे के पास ही वो मैजिक क्यूब रहता है। एमजे सोचती क्यों ना मैं इस क्यूब का बटन दबा दूं, लेकिन फिर नेड बोलता है नहीं, हम लोग को पीटर का वेट करना चाहिए। और नेड अपना हाथ घुमाते हुए बोलता है मुझे पीटर की काफ़ी याद आती है। और उसके हाथ में डॉक्टर स्ट्रेंज की मैजिकल रिंग रहती है। पीटर पार्कर डॉक्टर स्ट्रेंज के हाथ से निकाल के नेड को दे दिया था। वो रिंग से अचानक एक पोर्टल बनने लगता है। एमजे कहती है नेड से कि एक बार तुम फिर से ट्राई करो। और दोस्तों तभी हम लोग देखते हैं एक और स्पाइडरमैन पोर्टल के अंदर से हम लोग को दिखाई देता है।
और वो और कोई नहीं दोस्तों, बल्कि एंड्रू का Spider-Man रहता है। और पता चलता है कि वो भी अपने यूनिवर्स में आ गया है। फिर यहाँ पे नेट फिर ट्राई करता है पीटर को बुलाने के लिए, लेकिन इस बार टॉबी का Spider-Man आ जाता है और उन दोनों के बीच में एक हल्का सा थोड़ा सा बैटल क्या एक कंपटीशन भी दिखाया जाता है। यहाँ पे टॉबी मैगवायर अपने नेचुरल वेब से एंड्रू के मैकेनिकल वेब को बंद कर देता है। लेकिन दोस्तों फिर यहाँ पे पता लगाते हैं कि असली पीटर पार्कर यानी कि अपने करंट मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स का Spider-Man कहाँ है, तो वही रहता है जहाँ पे वो एमजे के साथ वक्त बिताता था। और सब लोग वहाँ पहुँच जाते हैं और बाकी दो Spider-Man भी आ जाते हैं और पीटर पार्कर को समझाने की कोशिश करता है कि हम लोग उन्हें ठीक करके ही मल्टीवर्स में भेजेंगे। इसके बाद दोस्तों हम लोग को बाकी तीनों Spider-Man एक तरीके की लैब में दिखाई देते हैं, तो जितने भी सुपर विलन हैं उन सबका क्योर बनाने की कोशिश कर रहे थे और आपस में अपना बात भी कर रहे थे। ये देख के बहुत मजा आया। लेकिन दोस्तों उसके अगले पल हम लोग को दिखाया गया कि वो लोग क्या करने जा रहे हैं। और यहाँ पे पीटर पार्कर किसी तरह जे जॉना जेमसन से कांटेक्ट भी करता था और बताता था इनडायरेक्ट वे में विलन को कि मैं चाहता था तुम लोग को ख़त्म भी कर सकता था, लेकिन मैं तुम लोग को ठीक करना चाह रहा था। और यहाँ पर दोस्तों हम लोग को दिखाया जाता है स्टैचू ऑफ लिबर्टी, जिसके हाथ में था कैप्टन अमेरिका का शील्ड। अब दोस्तों यहाँ पे तीनों Spider-Man तैयार हो जाते हैं और एक एक करके विलन्स की एंट्री होने लगती है और यहाँ पर हम लोग को ज़बरदस्त एक्शन दिखाया जाता है। और यहाँ पे दोस्तों इन सब पीटर पार्कर की ट्यूनिंग उतनी अच्छी नहीं हो रही थी। बाद में पीटर पार्कर कहता है कि हम लोग को एक टीम में काम करना पड़ेगा जैसे कि एवेंजर्स, और ये नाम सुन के बाकी जो Spider-Man हैरान हो जाते हैं, उनको लगता है ये कोई म्यूजिकल बैंड है। लेकिन दोस्तों किसी तरह एक दूसरे की हेल्प करते हुए वो सब विलन्स को ठीक करने लगते हैं, जैसे कि यहाँ पे लेजर को ठीक किया जाता है, सैंडमैन को ठीक किया जाता है, और यहाँ पे इलेक्ट्रो को ठीक करने के लिए तो अचानक से डॉक्टर ऑक्टोपस आ जाते हैं। उन सब के बाद दोस्तों यहाँ पे एक विलन बचता है जो कि है ग्रीन गॉब्लिन। और यहाँ पे दोस्तों वो फिर से अपने असली रूप में आ जाता है और यहाँ पे सब पर अटैक करने की कोशिश करता है। लेकिन दोस्तों इस बार पीटर पार्कर जो अपने करंट मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स का है वो उसे काफ़ी अच्छी तरीके से सबक भी सिखाता है। और बीच में दोस्तों नेट पोर्टल ओपन करके डॉक्टर स्ट्रेंज को भी गलती से बुला लेता है। और इसी बीच दोस्तों हम लोग को आसमान में एक रियलिटी क्रैक दिखाई देता है। यहाँ पर डॉक्टर स्ट्रेंज को जिस बात का डर था वो हो रहा है, यानी कि जितने लोग जितने भी मल्टीवर्स में हैं जो कि Spider-Man को जानते थे सब आ रहे हैं और डॉक्टर स्ट्रेंज उन्हें रोक भी नहीं पा रहे हैं। और यहाँ पे दोस्तों दूसरी तरफ पीटर पार्कर ग्रीन गॉब्लिन को डिफीट करने की कोशिश करता है और उसी का ग्लाइडर लेके उसी को खत्म करने जा ही रहा था, लेकिन तब तक टॉबी मैगवायर का Spider-Man आकर उसे रोक लेता है। लेकिन पीछे से ग्रीन गॉब्लिन टॉबी के Spider-Man के ऊपर एक वार करता है। उन सबके बाद दोस्तों एंड्रू पीटर को वो सीरम देता है और पीटर ग्रीन गॉब्लिन को लगा देता है, जिससे वो वापस से नॉर्मन ऑसबॉर्न बन जाता है। लेकिन दोस्तों उसके बाद पीटर पार्कर डॉक्टर स्ट्रेंज के पास पहुंचता है और बोलता है अगर आप ये मंत्र कर दे कि कोई नहीं जानेगा कि पीटर पार्कर ही Spider-Man है, तो जितने लोग आना चाह रहे हैं वो सब अपने यूनिवर्स में चले जाएंगे। और यहाँ पे लेकिन पीटर पार्कर को एक बड़ी कीमत चुकानी पड़ रही है। डॉक्टर स्ट्रेंज यही करते हैं और जो रियलिटी क्रैक है वो गायब हो जाता है। लेकिन दोस्तों इससे पहले बाकी लोग जाए, यहाँ पे पीटर पार्कर बाकी दो Spider-Man से मिलता है, उन्हें thank you कहता है। उसके बाद नेड और एमजे को अपना एक आखिरी गुड बाय बोलता है। उसके बाद दोस्तों हम लोग को दिखाया जाता है कि कुछ हफ्ते बीत जाते हैं और यहाँ पे पीटर पार्कर जाता है वही जगह जहाँ पे एमजे वर्क करती है।
लेकिन वो एमजे को लेटर देना चाहता है, लेकिन वो एमजे की केयर भी करता है और उसे ये लगता है कि कहीं उसने अगर एमजे को बता दिया अपनी रियलिटी तो Spider-Man की वजह से एमजे वापस से मुसीबत में आ सकती है, इसलिए वो एमजे को कुछ नहीं बताता है। और यहाँ पे दोस्तों एंड में वो एक रेंटेड अपार्टमेंट में रहता है। उसके बाद वो रेडियो सिग्नल का वेट करता है ताकि जो लोग गलत काम कर रहे हैं उन्हें वो सबक सिखा सके। लेकिन दोस्तों जाते वक्त हम लोग उसका एकदम नया आर्मर देखते हैं जो कि काफी यूनिक और कॉमिक एक्यूरेट लग रहा था। इन सब के बाद दोस्तों हम लोग को दिखाया जाता है पोस्ट क्रेडिट सीन, जिसमें हम लोग देखते हैं टॉम हार्डी को, और वो एक जगह काफ़ी पिया हुआ है और काफ़ी नशे में भी है और इस यूनिवर्स के बारे में जानना चाह रहा है कि एवेंजर्स कौन है, हल्क कौन है, और यहाँ पे वेनम भी उससे बात कर रहा है। लेकिन तभी वेनम को काफ़ी चढ़ जाती है और वो वापस से अपने यूनिवर्स में टेलीपोर्ट हो जाते हैं। लेकिन इस यूनिवर्स में वेनम का एक पार्ट रह जाता है, वो सिम्बियोट हल्का सा मूव करता है और इसी तरह दोस्तों ये क्रेडिट सीन यहीं पे खत्म हो जाता है। लेकिन दूसरा जो क्रेडिट सीन है वो एक तरीके का मिनी टीजर ट्रेलर है जो कि है Doctor Strange Multiverse of Madness का, जहाँ पे डॉक्टर स्ट्रेंज वांडा की हेल्प ले रहे हैं मल्टीवर्स की मिस्ट्री को सॉल्व करने के लिए। और यहाँ पे फाइनली दोस्तों हम लोग को व्हाट इफ के इविल डॉक्टर स्ट्रेंज का भी लुक दिखाया जाता है, उसके बारे में काफ़ी डिटेल से बताया जाएगा अगली वीडियो में। तो दोस्तों ये थी एक अमेजिंग अपडेट जो कि रिलेटेड थी Spider-Man No Way Home की स्टोरी से। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और अगर आप लोग ऐसे यूनिक सुपर हीरो कंटेंट एंजॉय करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाएगा।